हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि घर पे फंगिसाइड, घर पे हम लोग फंगिसाइड किस तरह से बनाते हैं, वो भी हम आपको दिखाएँगे कि नीम की पत्तियाँ से। दोस्तों, नीम तो कड़वा होती है, लेकिन ये फंगिसाइड को भी दूर करने की मदद करती है। तो इस तरह से देखिए हमारे यहाँ पर बिल्कुल नीम का पत्ता है, वो भी मैंने ताज़े पत्ते को ले ली है। इस तरह से आपके पास यदि किसी तरह का भी पत्ता हो, चाहे आप शाम का तोड़ ले या सुबह में तोड़ ले, उस पत्ते को भी आप यूज कर सकते हो, क्योंकि ये पत्ता हमारे बहुत ही बेहतरीन और अच्छे काम करती है। इस तरह से हमारे जो नीम का पत्तियाँ हैं दोस्तों, वो आपके पौधे पर जाकर बहुत ही अच्छी तरह से ये अपना रिस्पॉन्स दिखाती है। दोस्तों, जब हम लोग प्लांट्स लगाते हैं तो हमारे प्लांट्स में क्या होता है कि गर्मी के मंथ चल रही है, इस मंथ में अधिक से अधिक चींटियाँ अटैक आती है। वो क्या करती है, धीरे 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 जाकर अपने पौधे को वो जड़ के नीचे अपनी घर बनाती है और घर बनाकर वो धीरे धीरे गमले से मिट्टी बाहर की तरफ निकाल देती है और निकालते निकालते वो वहाँ फिर अपना सुरंग बना लेती है और इस तरह से वो अपने प्लांट्स को फिर ये ख़राब करना स्टार्ट कर देती है। दोस्तों, हम लोग सब तरह से प्लांट्स लगाते हैं, सब तरह का हम लोग खाद डालते हैं, पेस्टिसाइड डालते हैं, फंगिसाइड डालते हैं, इतने सारे हम लोग बना बना कर डालते हैं, लेकिन क्या होता है उसमें कुछ हमारा ट्रिक फैल कर जाती है। लेकिन इस नीम के पत्तियाँ को आप ट्रिक अपना कर देखिए और इसको आप बनाकर डाल कर देखिए। तो आपको बनाना कैसे है दोस्तों, मैं आपको अभी जानकारी देने जा रही हूँ। तो ये देखिए हमारे नीम का पत्तियाँ हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं सबसे पहले कि आपको लेना क्या क्या है, क्योंकि खाली नीम का पत्ती ही काम नहीं करती है, हमारे सारे पौधे के लिए विटामिन भी कुछ काम करती है। कुछ इस तरह से हम एक प्लेट लिए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। दोस्तों देखिए कि मैंने किस किस चीज़ का यहाँ पर यूज कर ले रही हूँ। सबसे पहले हम आपको दिखा रहे हैं, ये हमारी है लहसुन। इसे हम लोग किचन में उपयोग करते हैं, लेकिन कुछ ऐसा लहसुन है जो हमारे प्लांट्स पर भी यूज होते हैं। तो इस तरह से हम एक लहसुन ले लिए हैं। उसके बाद हम आपको दिखा रहे हैं, ये हमारा है प्याज। ये हमारा मीडियम साइज का प्याज है, तो इस प्याज को भी हम ले लिए हैं। इसके साथ आपको क्या करना है दोस्तों, ये दो हमारे हरी मिर्च हैं, इस मिर्च को भी आपको लेना है। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं, ये जो मैंने यहाँ पर निकाली हूँ नीम की पत्तियाँ, तो इस नीम की पत्तियाँ को भी यहाँ पर इस तरह से ले लेना है। दोस्तों ये चारों को आपको क्या करना है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये हमारा मिक्सर जार है, इस जार में आपको इस तरह से डालकर ग्राइंड कर लेना है। देखिए जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ पर आप लेकिन दोस्तों इसमें आपको पानी कितना डालना है, दोस्तों आप इसमें पानी कम से कम पचास एम एल तक डाल सकते हैं, ज़्यादा ना डालें। उसके बाद हम आपको दिखा रहे हैं इस तरह से आप लहसुन को छुड़ा लें, एक एक कर कर इसके दाने को और छिलके को फेंक दें और इनके दाने को डाल दें। उसके बाद इस मिर्च को इस तरह से कट करके आपको यहाँ पर डाल देनी है। और डालने के बाद दोस्तों इस प्याज को भी छीलकर आप यहाँ पर डाल सकते हैं, इसको काट कर डाल सकते हैं। और डालने के बाद आपको इसको ग्राइंड कर देना है, पीस देना है। तो पीसने के बाद आपको क्या दिखेगी, चलिए हम आपको पीस कर दिखाते हैं। तो हम आपको दिखा रहे थे पीस कर, लेकिन देखिए ये हमारा जार है। जार में मैंने इसको क्या किया है, ग्राइंडर में अच्छी तरह से पीस ली है। अब देखिए ये हमारा पीसी हुई लिक्विड फॉर्म में मैंने यहाँ पर रख दी हूँ। अब इसको क्या करना है, आपको छान लेना है। तो चलिए हम आपको छान कर दिखाते हैं कि किस तरह से और कैसे छानना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक डब्बे ले लिए हैं, इस तरह का डब्बा जो हमारा खाली पड़ा है। और यहाँ पर हम, आप चाहिए तो सूती कपड़े से भी छान सकते हैं और नहीं तो चाय छन्नी की मदद से भी आप इसको छान सकते हो। तो हम देखिए यहाँ पर चाय छन्नी की मदद से छान ले रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन बनकर रेडी हो गई है। इसको कैसे यूज करना है सो मैं आपको अपनी वीडियो पर दिखाऊंगी दोस्तों कि कि ये पेस्टिसाइड को आप किस तरह से अपने प्लांट्स पर डालेंगे। तो यहाँ देखिए मैं इस तरह से छान ले रही हूँ ताकि ये हम स्प्रे वाले पंप पर यदि इसको यूज करेंगे तो वो हमारा पंप में बिल्कुल भी नहीं फंसेगी। तो दोस्तों देखिए मैंने इस तरह से यहाँ पर छान ले रही हूँ इस चम्मच की मदद से। लेकिन ये देखिए हमारे जो इस तरह से भूसे की तरह ये जो बच जाते हैं वो हमारे क्या होता है कि स्प्रे वाले पंप पर फंस जाते हैं और वो आगे जाकर हमारा स्प्रे पंप ख़राब हो जाती है। दोस्तों ये हमारे बचे हुए हैं वो आप पौधे के जड़ में यूज कर सकते हैं इसी तरह, और नहीं तो फिर इसको क्या करें, दो दिन पानी में डालकर इसको कंपोस्ट होने के लिए इसको छोड़ दे छाए स्थान पर, ताकि ये अच्छी तरह से ये कंपोस्ट हो जाए। तो दोस्तों ये हमारा लिक्विड इतना तैयार हो गई है। अब आपको इसको डालना कैसे है तो हम आपको दिखाते हैं। ये हमारा कम से कम ढाई सौ ग्राम है, तो ढाई सौ ग्राम में आपको कम से कम चार लीटर पानी लेना है। तो चार लीटर पानी कैसे लेना है आपको, तो दोस्तों देखिए ये हमारा पूरे मैंने यहाँ पर चार लीटर पानी ले ली हूँ। अब चार लीटर पानी में ये हमारा जो लिक्विड है इसमें अब हम इस तरह से डाल दे रहे हैं ताकि ये फंगिसाइड में अट-, अटैक जो आते हैं वो आपका दूर कर सके। उसके बाद दोस्तों हम इसमें आपको एक चीज़ और डालकर दिखाते हैं, वो हमारा है डिटोल। दोस्तों हम लोग डिटोल क्या होता है, जब हमें किसी तरह का तो दोस्तों देखिए, ये हमारा डिटोल है। यहाँ पर हम एक ढक्कन डिटोल ले रहे हैं। इस तरह से आपको डाल देना है पानी में, क्योंकि ये भी बहुत ही बढ़िया पौधे पर काम करती है। अब आप इसको क्या करें, इस तरह से मिला लें ताकि ये अच्छी तरह से हमारा जो पानी है वो पौधे पर जाके काम कर सकता है। क्योंकि आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये हमारा लिक्विड किस तरह से, तो दोस्तों देखिए ये हमारा किस तरह से बनकर रेडी हो गई है। अब हम आपको दिखाते हैं प्लांट्स पर डालकर। तो चलिए हम आपको प्लांट्स पर डालकर दिखाते हैं कि ये हमारा किस तरह से प्लांट्स पर ग्रो करेगी। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया ग्रोथ करती है और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिखाती है। तो इस तरह से देखिए हमारा जो यहाँ पर मैंने बनाकर अपनी फंगिसाइड तैयार की है, तो वो अब हम आपको प्लांट्स पर डालकर दिखा। तो दोस्तों देखिए इस तरह से हम डाल रहे हैं और भी हम डालकर आपको, तो देखिए यहाँ पर भी मैंने यहाँ पर कुछ डाल रही हूँ, कुछ इस तरह के हमारी सारी प्लांट्स जो है उसमें हम डालकर आपको बता रहे हैं। तो इसी तरह से आप बनाकर डालो। उसके बाद दोस्तों ये जो हमारा बचा है, अब आप इसको स्प्रे वाले पंप पर डालकर आप स्प्रे कर सकते हैं और इस तरह से स्प्रे करने से आपका सारा फंगिसाइड दूर हो जाएगी और इसको वो जो चींटियां हैं वो भी आपका भाग जाएगी। दोस्तों हमारा जानकारी आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा तो आप मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।